Hello guys, welcome to Achieve IAS. My name is Ayush Methi. इस वीडियो में हम इंडियन आर्मी के दो इनिशिएटिव्स के बारे में जानकारी लेंगे। चलिए शुरू करते हैं हमारे पहले Current Affairs से। आ, जो पहला Current Affairs है हमारा वो है Indian Army launches a software for infrastructure management. Basically Indian Army मतलब मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस। तो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा ये इनिशिएटिव्स लॉन्च किए गए हैं। पहला जिसमें है सॉफ्टवेयर फॉर इंफ्रास्ट्रक्चर मैनेजमेंट। आखिर इसकी ज़रूरत क्या थी, what was the need? Uh, you all know infrastructure development has gained significant importance in many of the army stations. और जिस तरीके से अर्बनाइजेशन बढ़ता जा रहा है तो उस तरीके से अब मेजर चेंजेस करने की ज़रूरत पड़ रही है जो भी अकोमोडेशंस हैं आर्मी के, क्योंकि आज भी जो हमारे अकोमोडेशंस हैं they are of pre independence era. तो काफ़ी ज़्यादा चेंजेस करने की ज़रूरत भी पड़ जाती है, क्योंकि उस टाइम की अकोमोडेशन उस टाइम की नीड्स को देख के बनाई गई थी, और आज जिस तरीके से पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है तो यहाँ पे लैंड भी एक स्कैर्स रिसोर्स बनता जा रहा है, जहाँ पे कंटोनमेंट और जो मिलिट्री स्टेशंस होते हैं आर्मी के, ये भी अब पॉपुलेशन सेंटर्स के पास में आते जा रहे हैं। तो एक ज़रूरत यहाँ पे महसूस हो रही है कि आर्मी के लिए प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप किया जाए, उसको मैनेज किया जाए, लैंड हो अवेलेबल अच्छे से, प्लानिंग मॉनिटरिंग हो वर्क्स की, इन्वायरमेंट कंजर्वेशन पे भी ध्यान रखा जाए। और यहाँ पे ऐसा नहीं है कि इंफ्रास्ट्रक्चर बना के छोड़ दिया आर्मी के लिए और आसपास का जो वातावरण है, जो इन्वायरमेंट है वो ख़राब आ रहा है, तो ये सब हमको देखना पड़ेगा। But one of the challenge is it's very time consuming और काफ़ी ज़्यादा एफिशिएंसी के भी इसमें ज़रूरत पड़ जाती है। तो इस चीज़ को समझते हुए आर्मी ने यहाँ पे, यानी कि मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने एक सॉफ्टवेयर यहाँ पे बनाया है, ताकि ऐसा नहीं हो कि इंफ्रास्ट्रक्चर बना दिया गया और बाद में अकाउंटेबिलिटी नहीं रही और वो जो स्ट्रक्चर था वो कमज़ोर है या फिर कोई उसको उसने पूरी नीड्स को अच्छे से नहीं रखा। So to make the whole process efficient, transparent and accountable, Indian Army has introduced the software infra infrastructure management system, IMS. IMS software you can call it. Uh, uh, so uh, you have to remember the name, infrastructure management system, IMS software. तो बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर होगी कि लिस्ट बनाएंगे काम की, फिर ऑटोमेशन वगैरह, एडमिनिस्ट्रेटिव अप्रूवल और एग्जीक्यूशन, मॉनिटरिंग ऑफ एग्जीक्यूशन, और किस तरीके से जो है uh, पैसा जा रहा है आ रहा है, ये सारी चीज़ें इसमें होंगी, आप सब देख सकते हैं। लैंड वर्क्स और बेंगलोज और VIP references, exchange of land, ये सब चीज़ें इसके तहत मानी जाएगी। Basically it has started the automation for the major infrastructure projects for army. तो ये तो हमारा जो है पहला इनिशिएटिव था। सेकंड इनिशिएटिव उस जिसकी हम बात करने जा रहे हैं वो है secure application for internet. Ministry of Defence has launched secure application for internet. Army ने इसको लॉन्च किया है। आत्मनिर्भर भारत पे हम बहुत ज़्यादा जोर दे रहे हैं अब। तो we have developed a simple and secure messaging application named secure application for internet SAI. SAI आप इसको कह सकते हैं। जिस तरीके से आप व्हाट्सअप यूज़ करते हैं, Telegram यूज़ करते हैं और संवाद ऐप यूज़ करते हैं, ये सारी चीज़ें जो होती हैं they use end to end encrypting messaging protocol. तो हमें ज़रूरत थी कि इस तरीके का एंड टू एंड इंक्रिप्शन मतलब कि भेजने वाला और मैसेज जो रिसीव हुआ है जिसके पास, उनके अलावा ऐप बनाने वाला भी है वो भी नहीं देख सकता। जो भेजा जिसके पास गया केवल वही देख सकता है, जिसने ऐप को बनाया है वो खुद भी इसको इंक्रिप्ट नहीं कर सकता, डिक्रिप्ट नहीं कर सकता है। तो यहाँ पे एंड टू एंड इंक्रिप्शन यहाँ पे मैसेजिंग प्रोटोकॉल का व्हाट्सअप Telegram पे देखने को मिलेगा। इसकी ज़रूरत आर्मी में भी हमें महसूस हुई, तो army has developed a simple and secure messaging application जिसका नाम ही है secure application for internet SAI. तो काफ़ी ज़्यादा सिक्योरिटी फीचर्स भी है इसमें और इस तरीके से किया गया है कि यहाँ पे जो भी चीज़ें हैं वो आर्मी के लिए सही हो, नीड्स के हिसाब से, और साथ ही साथ सिक्योर भी रहे। तो बेसिकली यहाँ पे आ, आ, इसकी जो इम्पोर्टेंस है वो इसलिए भी बढ़ जाती है क्योंकि साइबर जो अटैक्स हैं वो हमारे देश में काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। अभी हाल ही में नीति आयोग के इंफ्रास्ट्रक्चर पे और कुंदुकलम जो पावर प्लांट था उस पर भी जो है ब्रीच हुए थे, साइबर ब्रीचेज हुए थे। तो इनकी ज़रूरतों को देखते हुए आर्मी के लिए एक सिक्योर एप्लीकेशन फॉर इंटरनेट की ज़रूरत देखी जा सकती है। ये चीज़ें तो आपकी हो गई Prelims के लिए। अब हम एक बार देखेंगे कि वास्तव में साइबर सिक्योरिटी के चैलेंजेस क्या हैं देश में, गवर्नमेंट के क्या इनिशिएटिव्स हैं। और ये जो चीज़ हमने देखी कि सर्ट ने अभी इसको वेट किया, वेट मतलब इसकी पूरी जो है वो आ, ओ, ओ, अच्छी तरीके से देखा है कि किस तरीके से काम करेगा, पूरी एक चेकिंग की है। तो ये सर्ट के बारे में भी हम अभी पढ़ेंगे कि क्या है, गवर्नमेंट ने क्यों बनाया इसको। तो मेंस के लिए हम एक बार इसको देख लेते हैं। ये हमारा Telegram चैनल है, this is the Telegram channel of Achieve IAS. इस पर हर दो तीन दिन में मैं मेन शॉर्ट्स डाल देता हूँ मेंस के लिए, यानी जो भी पॉइंट्स आप अपने आंसर्स में डाल सकते हैं ताकि आपको अच्छे मार्क्स मिले और वैल्यू एडिशन आपका हो जाए। तो कुछ ही दिनों पहले मैंने छब्बीस अक्टूबर को cyber security in India's nuclear system के लिए मेन शॉर्ट्स डाले थे। तो आइए हम उसको ही एक बार जो है पढ़ लेते हैं।
Cyber security in India's nuclear system. तो सबसे पहले चैलेंजेस की बात कर लेते हैं। देखिए इस पर फोकस मेरा रहेगा न्यूक्लियर सिस्टम्स पे, लेकिन जो पॉइंट्स इसमें दे रखे हैं जैसे गवर्नमेंट के जो अफोर्ट्स हैं वो आप साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड किसी भी क्वेश्चन में डाल सकते हैं। जैसे बैंक से रिलेटेड, पीएसयू से रिलेटेड साइबर सिक्योरिटी की बात हो गई, नीति आयोग से रिलेटेड, या फिर किसी भी मेजर जो सेंसिटिव इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड बात हो गई, तो ये सब चीज़ें जो हैं आप इसमें कहीं ना कहीं उठा के डाल सकते हैं। जैसे कि अगर मैं प्रॉपर अगर न्यूक्लियर सिस्टम की बात करूं या फिर ओवरऑल अगर इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करूं तो challenges A to Z same ही है कुछ कुछ, जैसे कि साइबर रिस्क से जो है बहुत कम हम ध्यान दे रहे हैं इसकी तरफ, और we the India cyber security policy has remained inadequate, proper नहीं है ये, और there are changing and emerging non traditional threat जिसको कहते हैं, वो साइबर वारफेयर और अटैक्स के जो है बढ़ते जा रहे हैं। एक एग्जाम्पल आप अपने आंसर में मेंशन कर सकते हैं ताकि लगे ऐसा कि हाँ आपने जो है Current Affairs को पढ़ा है। इसरो का जो, अच्छा माफ़ कीजिएगा, नीति आयोग के साथ ऐसा नहीं हुआ है। इसरो के हेडक्वार्टर्स जो थे बेंगलुरु में, वहाँ पे ये अटैक हुआ था। माफ़ कीजिएगा मैं नीति आयोग आपको बोला था। इसरो हेडक्वार्टर बेंगलुरु में और कुडनकुलम जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है तमिलनाडु में, इन दोनों में यहाँ पे जो है सिक्योरिटी का ब्रीच हुआ है और गवर्नमेंट ने एक्सेप्ट तक किया था कि हाँ ऐसा हुआ था। तो ये एक एग्जाम्पल अपने आप में सबूत है कि हमें कितनी ज़रूरत है साइबर सिक्योरिटी की। वल्नरेबल साइबर सिक्योरिटी मैकेनिज्म है हमारे यहाँ पे, outdated cyber security technology, outdated मतलब बहुत पुरानी हो गई है, अब तो नई नई इंस्टॉल कर दी जानी चाहिए। सबसे बड़ा चैलेंज है कि साइबर सिक्योरिटीज़ अब धीरे धीरे हमारे हर तरह के इंफ्रास्ट्रक्चर और हर तरह के आर्किटेक्चर में जुड़ते जा रहे हैं, खास करके न्यूक्लियर सिस्टम में। अब क्वेश्चन अगर बैंकिंग के बारे में हो तो आप बैंकिंग लिख देना, यहाँ पे अगर आप क्वेश्चन पीएसयू के बारे में हो तो पीएसयू लिख देना, तो इसरो के बारे में हो तो न्यूक्लियर सिस्टम की जगह यहाँ पे इस, इसरो लिख देना। तो इन चीज़ों ऐसे पॉइंट्स को मॉडिफाई करना सीखो मेंस के आंसर के लिए। और नंबर ऑफ टूल्स और इंस्ट्रूमेंट जो है इंडिया के इंफ्रास्ट्रक्चर में वो काफ़ी ज़्यादा इंपोर्टेड हैं, और इंपोर्ट जब हम कर रहे हैं तो उनकी टेक्नोलॉजी भी साथ में हम ले रहे हैं। तो हो सकता है चाइना या फिर और भी जो कंट्रीज़ हैं जो फ्रेंडली नहीं है इतनी, वो मालवेयर इसमें इंस्टॉल कर दे, इन्फिल्ट्रेट कर दे मालवेयर को, और that can happen at any stage during the supply chain. किसी भी गुड में या फिर कैसे भी वो जो है सप्लाई चेन के अंदर मालवेयर को फिट कर दे और उससे हमारी साइबर सिक्योरिटी को खतरा हो सकता है। Lack of inter agency coordination, देखो ऐसा है कि ये जो मैंने पॉइंट्स बनाए हैं ना, ये बहुत सहूलियत के हिसाब से बनाए, ऐसा नहीं है कि आप इनको पढ़ लिए और आपको जो है फिर बैंकिंग क्या फिर या फिर पीएसयू पे या बिजनेसेस की साइबर सिक्योरिटी पे क्वेश्चन आ रहा आप कर नहीं पा रहे हो क्योंकि आपने न्यूक्लियर के बारे में पढ़ा था, ऐसा नहीं है। ये जो पॉइंट्स हैं, ये जो लास्ट पॉइंट आप देख रहे हो ना, इसको आप साइबर सिक्योरिटी से रिलेटेड अगर कोई भी चैलेंज पूछता है ना तो उस चैलेंज में आराम से आप इसको डाल सकते हो। वैसे बहुत सारे यहाँ पे पॉइंट्स आपको मिलेंगे। क्या क्या रिस्क है यहाँ पे आप इस चीज़ का डायग्राम बना सकते हो कि मेन रिस्क क्या क्या है, लेकिन ये डिफेंस रिलेटेड है, ध्यान रखना। ये डायग्राम आप डिफेंस के क्वेश्चन में बनाना कि क्या क्या रिस्क है हमारे यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी से। मेन जो किन किन फैक्टर्स में जो रिस्क है, एक तो कमांड और कंट्रोल सेंटर के बीच में जो कम्युनिकेशन होता है वहाँ पे ब्रीच हो सकती है, कंट्रोल असेट्स में, इंटेलिजेंस में, जीपीएस सिस्टम जो होता है आपका वहाँ पे भी ब्रीच हो सकती है, और हार्डवेयर सॉफ्टवेयर वल्नरेबिलिटी भी हो सकती है ऑपरेटिंग सिस्टम की, फॉल्टी डिफेंसेस, नेटवर्क वल्नरेबिलिटी भी हो सकती है आराम से। तो ये एक डायग्राम बना के आप आ सकते हैं। अच्छा, साइबर अटैक्स जो होते हैं खासकर कि हमारे मेजर सेंसिटिव इंफ्रास्ट्रक्चर पे या फिर इसरो पे या फिर न्यूक्लियर एस्टेब्लिशमेंट पे, तो परिणाम क्या होते हैं, what are the consequences of these cyber attacks? तो one of the consequence of the cyber attacks is defeating the security of weapon. भाई आपने वीपन बनाया अपने देश की सिक्योरिटी के लिए, लॉन्च होने से पहले अगर उस पर अटैक, उस पर कंट्रोल किसी और कंट्री का हो गया तो उसकी सिक्योरिटी का जो मकसद था वही डिफीट हो गया ना, तो उसको यूज़ करके क्या कर लोगे। दूसरी बात, हो सकता है जो इसने अटैक किया है उस वो अनऑथराइज तरीके से लॉन्च कर दे उसको, या न्यूक्लियर वारहेड को अपने कंट्रोल में ले ले और हम उसको लॉन्च ही ना कर पाएँ। इंफॉर्मेशन का फ्लो यहाँ पे रुक सकता है, they can prevent the flow of information, they can obtain confidential information, also they can disrupt dual use communications. हो सकता है वो ओवरलोड कर दे कम्युनिकेशन नेटवर्क को। ओवरलोड मतलब जैसे आपने देखा होगा कई बार आप जॉब वगैरह के नोटिफिकेशन आते हैं, कई भी आप वेब, कोई भी आप ऐसी वेबसाइट चलाते हो जिसपे बहुत ज़्यादा लोड होता है, जिसपे लोड बहुत ज़्यादा विजिट कर रहे होते हैं, तो वो वेबसाइट कहीं ना कहीं रुक जाती है। कहते हैं ना वेबसाइट जो अभी रुक गई है, अभी वेबसाइट पे भी काम चल रहा है, मेंटेनेंस चल रहा है, तो वो चीज़ें यहाँ पे सर्वर हैंग हो गया, कहते हैं ना अपन कि ओवरलोड हो गया, तो वो भी हो सकता है। हो सकता है सामने वाला उसको इतनी इन्फॉर्मेशन भेज दे कि वो जो कम्युनिकेशन नेटवर्क है वो ओवरलोड हो जाए और काम करना बंद कर दे। और हो सकता है कि कम्युनिकेशन चैनल जो है वो जो क्राइसिस पैदा हुआ है इमरजेंसी के टाइम पे, तो वो उस क्राइसिस को डीएस्केलेट ही नहीं कर पाए। मान लो अभी लद्दाख में ऐसा हुआ और हमको देखना था अपने नेविगेशन से कि हमारे जो आर्मी है वो जो हमारे जवान है, पर्सनल है, वो कहाँ कहाँ है और चाइना के कहाँ कहाँ है। हो सकता है कि वो इस तरीके से जो है अटैक करे, साइबर ब्रीच करे कि क्राइसिस सिचुएशन को हम रोक नहीं पाएँ। हो सकता है ऐसा। ये चैलेंजेस है, इनको सरकार को इन पे ध्यान देना चाहिए। सबसे बड़ी बात, इकोनॉमिक, ऑपरेशनल और रेपुटेशनल कॉस्ट कंट्री को यहाँ पे हो सकती है। इस पॉइंट पे अकेले पे डेढ़ सौ वर्ड्स का आंसर बन सकता है इस अकेले पॉइंट पे, ठीक है। तो इकोनॉमिक आपको पता है क्या क्या चीज़ें हो सकती है, ऑपरेशनल पता है, मैंने बता दी, सारे चीज़ें आपस में जुड़ी हुई है। रेपुटेशन कॉस्ट कैसे होती है कंट्री की, अभी हम बात कर लेते हैं। सबसे पहले तो साइबर अटैक होता है अगर कंपोनेंट पे, किसी भी एक कंपोनेंट पे अगर साइबर अटैक होता है ना, पूरी मशीनरी पे पूरे या फिर किसी इंफ्रास्ट्रक्चर एस्टेब्लिशमेंट पे, तो इसका मतलब पूरे इंटायर सिस्टम में कहीं ना कहीं ऐसी गलतियां और मिल सकती है। तो this exposes the vulnerabilities in the entire system. तो ये सबसे बड़ी दिक्कत एक और कि हमारे जो एलीज हैं और जो एडवर्सरीज हैं उनको ये चीज़ पता चल जाएगी कि हमारे ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर है, जो भी हमारी इंफॉर्मेशन है, वो सिक्योर नहीं है अच्छे तरीके से और साइबर ब्रीच उसमें हो रहा है, तो दोस्त जो हमारे एलीज हैं इन्फॉर्मेशन देने में हिचकिचाएंगे और एडवर्सरीज प्रोएक्टिवली आके और ब्रीच करने की कोशिश करेंगे। और कंट्री, ऐसी कंट्री जिसके पास न्यूक्लियर वीपन है उस पर तो फिर और शक होने लग जाएगा कि इसके न्यूक्लियर वीपन है और इन पे अगर अटैक होना शुरू हो गए तो फिर हमारा क्या होगा। तो उस पर जो है काफ़ी ज़्यादा फिर नज़रें आ जाती हैं, लोग फिर ज़्यादा उनको ऑब्जर्व करने लग जाते हैं ऐसी कंट्री को। गवर्नमेंट के क्या एफर्ट्स हैं, ये चीज़ आप साइबर सिक्योरिटी के किसी भी क्वेश्चन में डाल सकते हो। तो सबसे पहले department of electronics and information ने 2013 में पॉलिसी फ्रेमवर्क निकाला था साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी के लिए। अब 2013 में निकाला था, 2013 में फर्स्ट टाइम निकाला था इन्होंने, ठीक है। दूसरी बात, डिफेंस साइबर एजेंसी है हमारे यहाँ पे, नेशनल टेक्निकल रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है, सर्ट, ये जिसके बारे में मैंने आपको बताया था, सर्ट इन ये है। इसने जो है ये जो आर्मी का भी था साई, जो ऐप की मैं बात कर रहा था, सिक्योर जो मैसेजिंग ऐप था, सिक्योर ऐप फॉर इंटरनेट, वो उसको इसने जो है वो चेक किया कि कैसा है, सही है कि नहीं है, कि वास्तव में अच्छे से बना है कि नहीं, और काफ़ी अच्छे से जो है आर्मी ने इसको बना के दिया है। तो आर्मी परफेक्ट काम हमारे यहाँ पे करती जा रही है। फर्दर सोल्यूशन क्या हो सकते हैं भाई, आगे गवर्नमेंट ने तो कर दिया, लेकिन और भी क्या सोल्यूशन गवर्नमेंट को अपनाने चाहिए। तो ऐसा मैकेनिज्म होना चाहिए जहाँ पे पब्लिक को इन्फॉर्म किया जा सके कि हाँ हमारे ब्रीच हुआ है साइबर सिक्योरिटी न्यूक्लियर इंफ्रास्ट्रक्चर में, क्योंकि ऐसा है कि पब्लिक को बताना ज़रूरी है ताकि पब्लिक यहाँ पे थोड़ा अवेयर रहे इन चीज़ों में। Adaptive reliable and robust system होना चाहिए साइबर थ्रेट्स एनालिसिस का। अच्छा, मेंस के आंसर के लिए आपको कीवर्ड बहुत पकड़ने होंगे, जैसे अडप्टिव रिलायबल रोबस्ट सिस्टम है, ये आप कहीं भी डाल सकते हैं। जैसे आप करप्शन में भी अगर क्वेश्चन आए तो आप कर सकते हैं कि adaptive reliable robust monitoring system होना चाहिए, है ना। तो uh, ये चीज़ें आप जो है अप्रेजल सिस्टम के लिए भी ऐसे वर्ड्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो adaptive reliable robust system, Atmanirbhar Bharat, five trillion economy, ये चीज़ें आप आराम से इस्तेमाल करेंगे तो मार्क्स भी आराम से ही मिलेंगे। स्ट्रॉन्ग पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होनी चाहिए ताकि क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर को यहाँ पे प्रोटेक्ट किया जा सके। हालांकि प्राइवेट जब पार्टनरशिप हो रही है तो उसमें ध्यान देना चाहिए कि सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन इनके पास भी नहीं जाए। हम हमारे जापान, ऑस्ट्रेलिया, यूएस के साथ भी मिलकर काम कर सकते हैं। यूएस के साथ तो बेका साइन हुआ ही है, मिस्टा भी साइन हुआ ही है, लेकिन थोड़ा ध्यान से करें, डिसीजन जो मेकिंग जो पावर है वो अपने हाथ में ही रहे, उसमें इंट्रूजन किसी का ना हो। तो लेकिन इनके साथ मिलकर हम और भी चीज़ें जो हैं जानकारी हासिल कर सकते हैं। आ, मैंने क्या बताया था अभी एक चैलेंज की इंपोर्ट जब हम कर रहे हैं, अभी तो खैर आत्मनिर्भर भारत है तो हम हमारे इंपोर्ट्स को अब थोड़ा कम कर रहे हैं चाइना वगैरह के साथ, लेकिन फिर भी ऐसा तो नहीं है कि सारा रुक गया। तो जब तक चल रहा है तब तक के लिए हमको स्ट्रॉन्ग पॉलिसीज़ लानी पड़ेंगी ताकि कोई भी हम अगर इंपोर्ट कर रहे हैं तो उसमें जो वैल्यू चेन है, जो भी स्टेज है इंपोर्ट की, उसमें कोई मालवेयर इन्फिल्ट्रेट ना कर दे हम कोई दूसरी कंट्री, उसके लिए एक पूरी प्रॉपर पॉलिसी होनी चाहिए, चाहे सोर्सिंग के लिए, चाहे वेंडर मैनेजमेंट, चाहे supply chain authority, continuity, quality, transportation, security, इन सबसे रिलेटेड एक स्ट्रॉन्ग पॉलिसी होनी चाहिए, स्ट्रॉन्ग पॉलिसीज होनी चाहिए। अवेयरनेस तो फैलानी पड़ेगी साइबर वल्नरेबिलिटीज़ के लिए with in the nuclear establishment. अच्छा, सबसे बड़ी बात, ये पॉइंट्स ध्यान से पढ़ना, मैंने लिख रखा है create awareness of cyber vulnerabilities, यहाँ तक लिख के मत छोड़ देना, लिखना with in the nuclear establishment. बाहर सबको बताने की जरूरत नहीं है कि हमारे न्यूक्लियर एस्टेब्लिशमेंट में अटैक हो सकता है या गलतियां हैं। With in the nuclear establishment ये बात पता लगा लो कि अवेयरनेस कर दो कि हाँ साइबर वल्नरेबिलिटीज़ है, और अंदर ही अंदर वो चीज़ सुधर जाए, बाहर का एक्सटर्नल इन्फॉर्मेशन, एक्सटर्नल लोगों के पास इन्फॉर्मेशन ना जाए, इनसाइड ही रहे। और साइबर थ्रेट्स और साइबर थ्रेट्स के इम्पोर्टेंस को प्रमोट किया जाए, एक नॉर्म बना दिया जाए, एक प्रैक्टिस बना दिया जाए कि जब भी कोई डिसीजन आए तो साइबर सिक्योरिटी की इंपॉर्टेंस साथ में रहे ही। जैसे हम पर्यावरण इन्वायरमेंट का कंजर्वेशन का हर पॉलिसी में ध्यान रख के चलते हैं ना आजकल, वैसे साइबर सिक्योरिटी का भी ध्यान रखना ही पड़ेगा। साथ ही साथ जब भी साइबर न्यूक्लियर सिक्योरिटी की बात हो तो प्रिपरेशन का काम अलग दो, अकाउंटेबिलिटी का काम किसी और को दो और एग्जामिनेशन का काम किसी और को दो, और इन तीनों के बीच में डिमार्केशन करो। डिमार्केशन मतलब भाई ये तेरा काम, ये भी तेरा काम और ये तेरा काम, अब तुम अपना काम जो है परफेक्ट तरीके से करो, कोई तुम्हारे जो है इंटरफेरेंस यहाँ पे नहीं होगी, और काम जो करो वो परफेक्ट तरीके से करो, ऑटोनॉमी के साथ करो। ये हमारा जो है मेंस के लिए भी पूरा हो गया है, तो याद रखना इसको। ये आपको पीडीएफ Telegram चैनल पे मिल जाएगी, सर्च कर सकते हैं आप, मेंस शॉर्ट्स पार्ट थर्टीन मिल जाएंगे आपको। रोज़ मैं ये डालता ही रहता हूँ और कभी वीडियो से रिलेटेड होंगे तो और भी डाल दूंगा। धन्यवाद, गुड बाय, ख्याल रखिएगा सब।